Hello everyone, welcome back to my channel. चौरानवे हजार शिक्षकों की बहाली को नियुक्ति पत्र जल्द बंटने के आसार। राज्य में तकरीबन चौरानवे हजार प्रारंभिक शिक्षकों की बहाली की नियुक्ति पत्र बंटने की तिथि जल्द तय होने के आसार है। काउंसलिंग के आधार पर नियुक्ति पत्र बांटे जाएँगे, ऐसी संभावना है कि सभी नियोजन इकाइयों के लिए एक ही तिथि को काउंसलिंग होगी। हालाँकि काउंसलिंग की तिथि पर अभी अंतिम निर्णय नहीं हुआ है। बहाली की प्रक्रिया पटना उच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर उनके अनुपालन में शुरू हुई है। नियोजन इकाई द्वारा चयनित होने वाले अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र जल्द बांटने के लिए बहाली की प्रक्रिया की मॉनिटरिंग हर जिले के जिलाधिकारी द्वारा की जा रही है। शिक्षा विभाग के प्राथमिक शिक्षा निदेशालय द्वारा तय शेड्यूल के मुताबिक बहाली के लिए नियोजन इकाई द्वारा शनिवार 26 दिसंबर तक मेधा सूची प्रकाशित कर एनआईसी के पोर्टल पर अपलोड की जानी है। मतलब आज तक, आज एनआईसी के पोर्टल पर मेधा सूची को अपलोड कर देना है। इस पर अभ्यर्थियों की आपत्ति 28 दिसंबर से 2 जनवरी तक एनआईसी के पोर्टल पर ऑनलाइन ली जाएगी। आपत्तियों का निराकरण एवं अंतिम रूप से इसका प्रकाशन 4 जनवरी से 10 जनवरी तक एनआईसी के पोर्टल पर अपलोड कर किया जाना है। हालाँकि निर्देश के मुताबिक नियोजन इकाई द्वारा नियोजन संबंधित गतिविधि जिला स्तर पर पूर्ण किया गया होगा, उसके दोहराव की आवश्यकता नहीं है। और मतलब बहुत सारे नियोजन इकाई ऐसे भी है जो पूर्ण कर चुके हैं, जैसे आपत्ति वगैरह ले चुके हैं, फिर फाइनल मेरिट लिस्ट भी अपलोड कर चुके हैं, तो उनको ये दोहराव करने की आवश्यकता नहीं है। इस बाबत प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह द्वारा जिला शिक्षा पदाधिकारी एवं जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना को सोमवार को ही निर्देश दिए जा चुके हैं। न्यायाधीश के मुताबिक शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया पूर्ण करते हुए नियुक्ति पत्र अविलंब निर्गत किया जाना है। इसलिए इसमें अगर नियोजन इकाई द्वारा किसी प्रकार की शिथिलता पाई गई तो उन पर कार्रवाई तय है। कार्रवाई जिला अधिकारियों की सिफारिश पर होगी। तो मतलब जो भी नियोजन इकाई अगर समय पे जो समय दिया गया है उस पे नहीं करते हैं तो उन पे कार्रवाई तय है, क्योंकि जिला अधिकारी को पूरा ये जिम्मेदारी दे दिया गया है, तो कार्रवाई जिला अधिकारी की सिफारिश पर होगी। तो आज देखते हैं कितना मेरिट लिस्ट अपलोड होता है, उसके बाद पता चलेगा आगे की गतिविधि। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलती हूँ फिर आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।